हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का my study Dost YouTube channel के एक और न्यू वीडियो में। सो फ्रेंड्स, ये है हमारा रागा का एक और नया Practice set. तो ये आज होने वाला है Raga practice set number 12। सो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। और पिछले क्वेश्चन मैंने आपको दिया था 35 नंबर, उसका जो Practice set नंबर 11 था उसमें आपको जवाब बताना था कि उसका कौन सा आंसर होगा। डायरेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो उसका मैं आंसर आपको पहले बता देता हूँ। सो गाइज, उसमें आप चेक कर लेना, ऑप्शन नंबर सी उसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसमें 18 मीटर जो है आपका होगा ईस्ट, ये आंसर हो जाएगा। और I hope आपने उसे डेफिनेटली सोल्व कर लिया होगा, उसमें कोई दिक्कत आपको आई नहीं होगी। तो अब आज की Practice set पे फोकस करते हैं और देखते हैं कि आज कैसा Practice set आपके लिए है और कैसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट आपके पास में है कि 5000 को किस छोटी से छोटी संख्या से क्या किया जाए, विभाजित किया जाए, ताकि जिससे वह क्या है एक पूर्ण वर्ग बन जाए आपके पास में। सो ऐसी कौन सी संख्या हो सकती है? देखिए, सबसे पहले तो हम बात करें अगर ऑप्शन से, तो सबसे छोटी पूछा है आपसे, तो सबसे छोटा ऑप्शन जो है बी ऑप्शन है। तो हम क्या करते हैं कि 5000 आपके पास में है, इसे 2 से डिवाइड करते हैं, 2500 आपके पास आंसर आता है। अब चेक करते हैं कि क्या ये पूर्ण वर्ग बनाती है, तो इसका अंडर रूट निकालते हैं। तो हाँ, ये डेफिनेटली 50 का आपके पास बनाती है, क्योंकि यहाँ पे देखिए 25 तो 5 का हो जाएगा और ये 100 है, 110 का हो जाएगा, तो 50 हो गया। तो बिल्कुल फिर इससे छोटा तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो यही आंसर आपके पास हो जाएगा। बाकी आप चाहें तो वो अदर ऑप्शन भी चेक कर सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और नेक्स्ट क्वेश्चन अब आप यहाँ पे देख पाएंगे कि आपको क्या बोला गया, एक वस्तु है उसका अंकित मूल्य है, यानी कि जो मार्क प्राइस है वो आपको बोल रहा है 20% अधिक है, ठीक है, कॉस्ट प्राइस से, कॉस्ट प्राइस से 20% अधिक, 20% का फ्रैक्शन 1/5, अगर कॉस्ट प्राइस 5 है तो मार्क प्राइस 6 है। उसके बाद में आपसे क्या बोल रहा है कि उसको जो है अंकित मूल्य पर, मार्क प्राइस पे क्या किया जाता है, डिस्काउंट दिया जाता है, छूट दी जाती है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। छूट कितने की दी जाती है, 5%, 5% का फ्रैक्शन होता है 1/20, यानी कि मार्क प्राइस 20 है और उसको छूट देने के बाद में वो 19 हो जाएगी, क्योंकि ऊपर वाली वैल्यू माइनस हो जाएगी। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि ये कैसे कर रहा हूँ मैं, तो आप मैथ सीरीज का वीडियो देखिएगा, प्रॉफिट एंड लॉस का आपको डेफिनेटली समझ में आएगा। और अब तो फेमिलियर हो गए होंगे आप इन क्वेश्चन से, क्योंकि बहुत बार हम इस क्वेश्चन को इस तरह से कर चुके हैं। अब देखो कॉस्ट प्राइस आपके पास में है। अब देखिए हमें इन दोनों को सेम करना है। अब देखिए अभी तक तो हमने देखा होगा कि ज़्यादातर क्वेश्चन में क्या होता था कि हम एक दूसरे को मल्टीप्लाई करके ही सोल्व कर लेते थे, लेकिन हम इसमें क्या करें कि इसको सेम करने के लिए हम किसको क्या करते हैं, इसको 10 से मल्टीप्लाई करते हैं, 6 को तो 60, और 20 को 60 बनाने के लिए मैं 3 से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो सिर्फ 3, इससे 3 से किया तो इससे भी 3 से करेंगे, तो 19 इंटू थ्री फिफ्टी सेवन हो जाएगा, और फिर 5 को भी 10 से करना पड़ेगा, ठीक है, 50 और ये हो जाएगा 60 और ये 57। अब आपको पूछ रहा है प्रॉफिट कितना होगा। देखिए प्रॉफिट हमेशा कॉस्ट प्राइस पे ज्ञात करते हैं, आपको मैंने बताया था, तो कॉस्ट प्राइस से हमें कंपेयर करना है सेलिंग प्राइस को, तो ये कितने का प्रॉफिट हो रहा है, 7 का, और इसमें आपके पास कॉस्ट प्राइस कितना है, 50 इंटू हंड्रेड कर देना, आपके पास परसेंटेज आ जाएगा, ये 2 टाइम चला जाएगा, सेवन इंटू टू यानी कि 14, ये आपके पास आंसर हो जाएगा, यानी कि कितने का फायदा होगा उसे 14% का, तो बी आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 23 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है, A ratio B two ratio five, B ratio C four ratio three, C ratio D two ratio one, A C D का मान पूछा है। ऐसे क्वेश्चन मैं आपको रेशियो वाला मैथ सीरीज के अंदर करवा चुका हूँ। इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, आप सीधा लिख लीजिए ए बी सी और डी। अब जैसे जैसे बोल रहा है ए और बी का रेशियो है सबसे पहले टू रेशियो फाइव, उसके बाद बी और सी का रेशियो है फोर रेशियो थ्री, सी और डी का रेशियो आपको टू रेशियो वन दिया गया है। तो लिखना इस तरीके से है जैसे मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे। अब क्या करेंगे, इन दो के बी और सी के दोनों के अलग अलग मान है, इनको हमें सेम करना है। सेम करने का वही मेथड हमें क्या करना होगा कि इनको या तो वो छोटी से छोटी संख्या से मल्टीप्लाई करो या आपस में इनको मल्टीप्लाई करो। तो मैं क्या करता हूँ कि इसको पहले सेम कर लेता हूँ। तो इसमें क्या किया मैंने, इसको दो से मल्टीप्लाई कर लिया, इसको तीन से। अब ये दोनों तो सेम हो गए। अब इसके बाद क्या होगा कि इस दो को इससे किया तो इसको भी करना पड़ेगा, इस तीन से इससे भी करना पड़ेगा। अब ये सेम हो गया, लेकिन अब यहाँ पे देखिए ये तो सेम हो गया लेकिन ये सेम नहीं हुआ है, ये फाइव है और ये फोर इंटू टू है, ठीक है ना। तो अब इसको क्या करना पड़ेगा, इसको भी टू इंटू फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर इसको टू इंटू फोर यानी कि एट से किया तो इसको भी एट से करना पड़ेगा और इसको फाइव से करना पड़ेगा। अगर इसे फाइव से कर दिया तो देखिए five into two into four, five into two into four ये भी सेम हो गया। अब इसको फाइव से किया है तो अगेन इससे फाइव से करना पड़ेगा, फिर उसके बाद इससे भी फाइव से करना पड़ेगा, इससे भी फाइव से करना पड़ेगा। अब आप सोल्व कर लिए, एट इंटू टू सिक्सटीन, ये हो जाएगा आपके पास में पाँच चौक बीस, बीस दूना चालीस, चालीस, उसके बाद पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, उसके बाद ये हो जाएगा फिफ्टीन। अब ये रेशियो पूछ रहा है आपको A ratio C ratio D का ओनली, तो ए का रेशियो है सिक्सटीन, सी का है थर्टी, डी का है फिफ्टीन, तो sixteen ratio thirteen ratio fifteen, ये हो जाएगा डी ऑप्शन। तो यहाँ पे देखिए डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा इसका आंसर। अब देखते हैं फिर नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिए आपके पास एवरेज का क्वेश्चन है और ये भी डेफिनेटली बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या बोल रहा है कि एक गेंदबाज है, उसका जो पांच मैचों का एवरेज है आपके पास में वो है आपके पास में 45 रन, और उसके बाद अगले चार मैचों का जो औसत है वो कितना है 15.75। अब आपको पूछा है कि टोटल नौ मैच हो गए, इन नौ मैचों का औसत क्या होगा, तो इसको आराम से निकाल सकते हैं कैसे, five into forty five plus four into fifteen point seven five upon nine, ये आप करेंगे तो आपके पास एवरेज आ जाएगा। अब आप इसको सोल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा आपके पास में, ये हो जाएगा टू टू फाइव प्लस, इसको जब सोल्व करेंगे तो ये आपके पास सिक्सटी थ्री आ जाएगा और अपॉन नाइन, जब आप इसे टोटल करेंगे तो टू एट एट आ जाएगा, अपॉन नाइन करेंगे उसके बाद ये आ जाएगा थर्टी टू, और ये आपके पास आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। देखते हैं फिर नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन हम कर भी चुके हैं, मैथ सीरीज वीडियो देखेंगे तो आपको डेफिनेटली समझ में आएगा। क्या बोल रहा है कि एक व्यक्ति है एक रुपये में कितनी कलम खरीदता है, एक रुपये में वो खरीदता है पच्चीस कलम, तो एक कलम की मूल्य कितना हो जाएगा एक बटा पच्चीस, ठीक है ना। तो ये हो गया उसका सीपी, और उसके बाद क्या करता है कि एक रुपये में वो पंद्रह बेचता है तो उसका एसपी हो जाएगा एक बटा पंद्रह। एक वस्तु का कॉस्ट प्राइस ले लिया हमने, एक वस्तु का सेलिंग प्राइस, तो हम प्रॉफिट ले लेंगे इसका। प्रॉफिट कैसे निकालेंगे, कि या तो आप इनको क्या कर लो कि इस तरह से डायरेक्ट माइनस कर लो कि S P minus C P कर लो, हमें मिल जाएगा प्रॉफिट और उसके बाद हम उसको निकाल लेंगे। तो कैसे करेंगे, one by fifteen minus one by twenty five upon C P, तो वन बाई ट्वेंटी फाइव। इसको देखिए आप सोल्व कर लीजिए, तो यहाँ पे आपके पास में या तो आप इसे ऐसे सोल्व कर लीजिए, नहीं तो आप इसको क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा देखिए आपके लिए इजी बना देता हूँ कैलकुलेशन को। हम क्या करते हैं कि दोनों संख्याओं में 50 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसमें भी 50 से और इसमें भी 50 से, तो इसमें कोई गलत नहीं होगा। अभी इसमें 50 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये 2 बन गया, और इसमें 50 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये 5 से कट जाएगा, दस बटा तीन बन गया। ठीक है, अब हम दस बटा तीन माइनस दो करेंगे तो आपके पास में हो जाएगा फोर बाई थ्री। ये आसानी से हमारे पास आ गया। तो डिफरेंस आपके पास फोर बाई थ्री है, अपॉन क्या करना है, सी पी, सी पी कितना है आपके पास में टू, और इंटू आपको कर देना है हंड्रेड, यानी कि four by six into hundred हो गया, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपके पास, इसे काट दीजिए, ये टू टाइम चला जाएगा, ये थ्री, यानी कि दो सौ बटा तीन। अब इसे सोल्व करेंगे तो sixty six two by three आएगा आपके पास, और सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। तो आप इस तरह से कैलकुलेशन को इजी बना सकते हैं, नहीं तो आप एक बटा पच्चीस और ये घटाते तो पच्चीस से मल्टीप्लाई करना पड़ता, थोड़ा डिफिकल्ट होता, तो आप इस तरह से इसे सोल्व कर सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर आपको लगता है कि मैं इस क्वेश्चन को आसान बता रहा हूँ तो आप खुद करके देखिएगा, थोड़ा सा आपको समझ में आएगा। और आप जिस तरीके से कर रहे हैं, क्या मैं भी उसी तरीके से कर रहा हूँ, वो भी आपको पता चलना चाहिए। देखो इस क्वेश्चन में समझने के लिए आपके पास में एक क्वेश्चन दिया गया है, इसका मान तो सत्रह दिया गया है, ये तो गिवन है आपको, और आपके पास इक्वेशन क्या है कि x four plus one by x square upon x square minus three x plus one. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन इसे मान सकते हैं। देखो अब इसमें कोई चीज़ आपको दिख नहीं रहा है, तो हमें देखिए x plus one by x का मान दिया है, तो इसको उसी प्रकार से बनाना होगा। मैं क्या करता हूँ, ऊपर एक्स कॉमन ले लेता हूँ, नीचे देखिए एक्स स्क्वायर है आपके पास में, और यहाँ पे आपके पास में दे दिया गया है क्या, एक्स फोर है, तो एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ पे बनेगा x four plus one by, नीचे बनेगा क्योंकि ऊपर से कॉमन लेंगे तो नीचे बढ़ेगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स क्यूब। अब देखिए नीचे, नीचे भी एक्स कॉमन ले लीजिए, क्या हो जाएगा x minus three plus one by x. अब इस एक्स से एक्स को काट दीजिए, ऊपर बचा x four plus one by, sorry x four नहीं बचेगा यहाँ पे, x cube, x cube plus one by x cube ये बचा, और उसके बाद में नीचे बचा है आपके पास में x plus one by x minus three. अब देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं कि x plus one by x इसका whole cube minus three x plus one by x, और अपॉन इसको लिख सकते हैं ऐसे कैसे x plus one by x इस तरह से बना के लिख सकते हैं माइनस थ्री। अब देखिए x plus one by x का मान सेवनटीन दिया गया है हमें, तो सेवनटीन का cube minus three into seventeen upon seventeen minus three, तो इसका क्यूब करेंगे ये हो जाएगा फोर नाइन वन थ्री और उसके बाद minus fifty one upon seventeen minus three fourteen. अब इसको जब सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास में टू फोर थ्री वन upon fourteen. इस तरह से आपका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए ऑप्शन। तो क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है, टाइम टेकिंग है, I know, but इसको आप सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके पास में दिया गया है क्वेश्चन नंबर 27 और ये भी अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। देखिए आपको क्या बोला गया है कि ये इक्वेशन दिया गया है, इसको सिंप्लीफाई करना है। अब आप देखिए कि cosec six A minus cot six A minus three cosec square A cot square A, ये आपके पास में है ना। अब इसमें आपके पास दिया क्या गया है कि ये है आपके पास में कोसेक स्क्वायर ए, इसको मैं सिक्स को किस तरह से लिख सकता हूँ, कोसेक स्क्वायर ए इसका क्यूब माइनस सिक्स के फॉर्म को हमने स्क्वायर में चेंज कर लेना है, कोट स्क्वायर ए इसका क्यूब, उसके बाद minus three cosec square A और कोट स्क्वायर ए, इसको स्क्वायर में ही रखना है, ठीक है ना। अब उसके बाद में ये क्या फॉर्मूला बन जाएगा आपके पास में कि cosec square A minus cot square A इसका क्यूब, ये फॉर्मूला इसके लिए बन जाएगा। और इसका जो मान होता है आपके पास में वो होता है वन, और ये आपके पास में हो जाएगा क्योंकि इसका मान वन होता है, ये जो बीच में कोष्टक में दिया गया है इसका वन, वन के क्यूब करोगे तो वन ही आएगा, आंसर हो जाएगा आपके पास में डी ऑप्शन, ठीक है। अब देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, और अगर आपको लगता है कि हाँ इजी है तो आप इसे करके देखिए। अच्छा क्वेश्चन का मतलब ये है कि हार्ड नहीं होता है, लेकिन एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन को अच्छा क्वेश्चन बोलते हैं। अब देखिए tan A equal to one by two दिया गया है, tan B equal to one by three, और आपसे क्वेश्चन पूछा है कि आपके पास में क्या दिया गया है, tan two A plus B, इसका आंसर बताओ। अब देखो एक फॉर्मूला होता है टेन टू ए का, ये आपको ध्यान रखना है। इसका फॉर्मूला क्या होता है आपके पास में, two tan A upon one minus tan square है। या आप इसे टू ए की जगह ए प्लस बी ले लीजिए, ए प्लस बी में फॉर्मूला क्या होता है यहाँ पे tan A plus B equal to tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. तो यहाँ पे दो बार अगर रहेगा तो स्क्वायर हो जाएगा और ऊपर जुड़ जाएगा, तो इस तरह से ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे टेन टू ए का पहले मान निकालिए। अगर टेन टू ए का मान मैं अगर निकालने जाता हूँ तो यहाँ पे टू और टेन ए, टेन ए का मान आपको क्या दिया गया है one by two upon one minus tan square A, tan square A, ठीक है। तो इसका मान आपको दिया गया है one, one, one by two, तो वन बाई टू का मतलब स्क्वायर करेंगे तो वन बाई फोर। इसको आप सोल्व कर लेना, ये फोर बाई थ्री आ जाएगा, यानी कि टू टेन ए का मान फोर बाई थ्री आ गया। अब हमें फोर किसका मान चाहिए, tan two A plus B का, तो इसको कैसे लिखेंगे, tan two A plus B को हम कैसे लिखेंगे, two tan two A plus tan B upon one minus tan two A टेन बी, ठीक है। तो इसको आगे देखिए कैसे, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ टू टेन टू ए का मान हमने निकाल लिया four by three plus tan B का मान one by three upon one minus four by three into one by three. अब आपके पास सिर्फ ये इक्वेशन है, इसको आप सोल्व कर लेना, इसके आंसर जो आ जाएगा आपके पास में हो जाएगा थ्री और बी ऑप्शन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो इसको सोल्व कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। ये इक्वेशन मैंने यहाँ तक आपको करवा दिया है, ज़्यादा करवाने का कोई मतलब ही नहीं बनता। अब आगे देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपके पास में है कि क्वेश्चन 29 है, इनमें से आपको संबंधित शब्द बनाना है। जैसे गाड़ी सड़क से रिलेटेड है तो समुद्री जहाज किससे रिलेटेड होगा, ऑब्वियसली जल से रिलेटेड होगा, तो ए ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि गाड़ी जो है सड़क पे चलती है, समुद्री जहाज जल में चलेगी, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षर चुन चुनिए, तो इसमें आपको विषम बताना है। तो यहाँ पे इसका जो आंसर हो जाएगा वो डी ऑप्शन हो जाएगा। और कैसे यहाँ पे विषम हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए सी डब्ल्यू डी एक्स इसके अलावा जो आपके पास में दिए गए हैं उनमें सभी में क्या है, कोई ना कोई जो है स्वर है, स्वर मतलब वोवल है। तो यहाँ पे इसमें कोई स्वर आपको नहीं दिखेगा। देखिए इसमें ओ है और इसके बाद में यू है, इसमें ई है, लेकिन इसमें कोई नहीं है, तो इस तरह से डिफरेंट है, डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन six nine fifteen twenty four thirty nine sixty three इस तरह से दिया गया है, इसमें आंसर बताना है। सीरीज चल रही है, सीरीज का आंसर है। देखिए इसमें क्या हो रहा है कि सिक्स प्लस नाइन, पिछली दो संख्याओं को ऐड करने पे तीसरी संख्या मिल रही है। Six plus nine fifteen, fifteen plus nine twenty four, twenty four plus fifteen thirty nine, तो इसी प्रकार thirty nine plus sixty three one zero two हो जाएगा और सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। अब देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, ब्लड रिलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है, मैं आपको करवा भी चुका हूँ ब्लड रिलेशन रीजनिंग में, और ये आप इसे समझ सकते हैं आसानी से। कोई तरीका नहीं होता इसका क्वेश्चन का करने का, क्वेश्चन जैसे जैसे बोल रहा है वैसे वैसे देखते जाओ। देखिए पी तथा क्यू भाई हैं, अब देखिए पी बनाया आपने और उसके साथ में क्यू बनाया, अब पी और क्यू भाई है, ठीक है, भाई है। अब हमें इसका जेंडर नहीं पता है। उसके बाद पी एस का पिता है, अब पी जो है एस का पिता है, तो जनरेशन के हिसाब से पिता है पी, तो एस नीचे जाएगा, एस का पिता है पी तो पी पॉजिटिव हो गया, पॉजिटिव मतलब मैन और नेगेटिव मतलब वुमेन। आर क्यू का एकमात्र पुत्र है, अब क्यू का एकमात्र पुत्र आर है तो आर का भी पॉजिटिव होगा, पुत्र है वह यू से विवाहित है, अब जो आर है वो यू से विवाहित है, अब विवाहित हुआ होगा, ये पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव होगा। उसके बाद यू एस से किस प्रकार संबंधित है, तो यू जो है ना ये एस का क्या होगा, ये दोनों भाई हैं, ठीक है, इनका ये पुत्र है, तो यू एस की क्या होगी, भाभी होगी, ठीक है, ये ध्यान रख लेना है। तो यहाँ पे ये दोनों भी भाई होंगे ना, चचेरे भाई, तो इस तरह से यहाँ पे आपके पास में ये इसकी भाभी हो जाएगी, तो ये ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। देखते हैं फिर नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन बोल रहा है आपके पास में कि नौ वर्ष के बाद बी की आयु ए की वर्तमान आयु के बराबर होगी, यानी कि ए है एक, एक बी है, तो बी की जो आयु है नौ वर्ष के बाद में ए की जो वर्तमान आयु है, मैं मान लेता हूँ ए की वर्तमान आयु एक्स है, ये बराबर होगी। अब क्या बोल रहा है, ए की तीन वर्ष के बाद आयु, अब ए की तीन वर्ष के बाद आयु कितनी होगी, एक्स प्लस थ्री।
आयु क्या होगी, बी की चार वर्ष पहले, तो बी की चार वर्ष पहले, तो यहाँ पे इसमें क्या करेंगे माइनस फोर, तो ये बचेगा एक्स प्लस फाइव। चार वर्ष पहले आयु का योग जो है कितना होगा सेवेंटी, सॉरी एक मिनट, ओके नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है, सही है। तो यहाँ पे आपने क्या किया है कि इसकी चार वर्ष के बाद में, तो इसकी चार वर्ष के बाद में कितनी हो जाएगी माइनस चार करने के बाद एक्स प्लस फोर, और क्या बोल रहा है इनका योग कर दो, यानी कि x plus three plus x plus five, इनका योग सेवेंटी सिक्स है, तो ये हो जाएगा two x plus five plus three eight equal to seventy six. अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकालो तो सेवेंटी सिक्स माइनस एट यानी कि सिक्सटी एट अपॉइंट टू हो जाएगा, तो ये आ जाएगा थर्टी फोर। अब आपके पास क्या बोल रहा है कि सी की जो बी की वर्तमान आयु का आधा होगा, तो बी की वर्तमान आयु देखो कितनी है एक्स प्लस नाइन, तो बी की वर्तमान आयु का आधा होगा, तो सी जो है बी की वर्तमान आयु का आधा होगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना था कि आधा, तो दस वर्ष के बाद सी की आयु बताना है आपको, तो यहाँ पे कर लो, इसके बाद thirty four, thirty four by two आधा कर दिया सेवनटीन, और उसके बाद में टेन, सेवनटीन प्लस टेन ये आपके पास में जाएगा ट्वेंटी सेवन, और ये आपके पास में जाएगा सी ऑप्शन। ठीक है, तो इस तरह से आपका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी क्वेश्चन थर्टी फोर क्या किया गया है कि दिए गए प्रश्न में से निम्नलिखित विकल्पों का चयन करें। इसमें से आपको क्या बताना है कि ये एक वर्ड दिया गया है, इसमें से कौन सा नहीं बनाया जा सकता। इसका आंसर आप सोचिए, इसका आंसर हो जाएगा बी ए एन ई। इसमें देखिए यहाँ पे ए जो है कहीं पे नहीं आया है, E N B O ji I N, तो ए नहीं मिलेगा आपको, तो आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है थ्री हैज़ फोर, यहाँ पे परसेंटेज, इस प्रकार कुछ यहाँ पे संक्रियाएं लगानी है आपको, प्लस माइनस जो भी लगाएं आप, मल्टीप्लाई डिवाइड, उसके बाद ये सेटिस्फाई होना चाहिए, तो ये बताना है आपको। देखो थ्री हैज़ की जगह अगर मैं यहाँ पे डिवाइड लगा दूँ थ्री बाई फोर, और इसकी जगह पे मैं लगा दूँ मल्टीप्लाई परसेंटेज की जगह, तो ये हो जाएगा फोर। तो यहाँ पे थ्री बाई फोर और इंटू फोर मैंने किया, तो इसका आंसर आपके पास में आना चाहिए था सिक्स है। तो three by four into four ये आपको किया, तो ये फोर से फोर कट गया और ये थ्री बच गया, मतलब ये तो नहीं लग रहा है। तो हम क्या करते हैं, इसको जस्ट उल्टा किया, उस उल्टा करेंगे तो क्या होगा कि थ्री और इस इसकी जगह पे मल्टीप्लाई कर दें, three into four by eight, तो ये हो जाएगा आपके पास में बारह बटा आठ। एक मिनट, यहाँ पे देखो हमने फोर नहीं किया, यहाँ पे एट है तो एट लगाएंगे, तो देखो फोर इंटू टू तो ये हो जाएगा थ्री इंटू टू सिक्स, तो ये वाला ही पहले वाला ही अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए ये इस पर आप अप्लाई कर लेना, इस पर हम अप्लाई करते हैं तो ट्वेल्व है। परसेंटेज की जगह देखिए ये, ये भी चीज़ ध्यान रखना, पहले परसेंटेज कर दिया तो परसेंटेज का मतलब मल्टीप्लाई है, तो देखिए यहाँ पे ऐसे में नाइन इंटू परसेंटेज मतलब मल्टीप्लाई, तो फोर और डिवाइड बाई थ्री, तो थ्री थ्री से थ्री कट जाएगा ट्वेल्व, देखिए यार सेटिस्फाई हो गया। अब इसको सोल्व करें, परसेंटेज का मतलब हमने क्या माना था यहाँ पे मल्टीप्लाई, तो ट्वेल्व इंटू सिक्स और इसका हैज का मतलब आपके पास डिवाइड, तो इंटू ट्वेंटी फोर, इसको काटेंगे तो ट्वेल्व से टू और ये टू से थ्री, तो ये आपके पास बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इमेज से रिलेटेड क्वेश्चन है आपके पास में। यहाँ पे मिरर लगा हुआ है, मिरर इमेज बताना है, इसका आंसर आपको बताना है और डेफिनेटली आप इसका आंसर सही बता सकते हैं। देखिए यहाँ पे ये जो पास में ये आकृति ये यहाँ पे बनेगा, ये वाला आकृति यहाँ पे बनेगा, ये झंडा इस तरह से कुछ बना हुआ है तो ये इस तरह से कुछ बनेगा, ठीक है ना। और ये वाली गोला जो है इसके पीछे बनेगा, तो इस तरह से आकृति बनेगी। ये बी ऑप्शन में आप देख पा रहे होंगे, ये सेम इसका आंसर है, ठीक है। तो ये इसका सही जवाब होगा, बाकी सारे गलत हैं और आंसर इसका बी ऑप्शन हो जाएगा। अब देखते हैं फिर नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपको पूछा है ब्लैंक को उसकी शेष जिंदगी के लिए औरंगजेब ने कैद कर दिया। तो किसको कैद कर दिया था? तो ये ध्यान रखना शाहजहां को। तो शाहजहां ने औरंगजेब को उसकी शेष जिंदगी के लिए कैद कर दिया गया था। शाहजहां जो था मुगल वंश का पांचवा शासक था और सोलह सौ सत्तावन में उसके बीमार हो जाने के कारण उसके पुत्र में उत्तराधिकारी का युद्ध छिड़ गया और उसकी वजह से औरंगजेब इस युद्ध में विजयी रहा और जुलाई सोलह सौ अट्ठावन में उसके शाहजहां को आगरा के किले में बंदी बना लिया और सोलह सौ छियासठ में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये ध्यान रखना, बी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट आपके पास में है कि 1928 में भारत में आए उस कमीशन का नाम बताएं जिसका उद्देश्य भारत में संवैधानिक व्यवस्था को सुधार करना था। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपके पास हो जाएगा डी ऑप्शन, साइमन कमीशन। 1927 में जो सर जॉन साइमन थी उनके अध्यक्षता में आया था साइमन कमीशन का गठन किया गया था और उनकी अध्यक्षता में भारत के संविधान की व्यवस्था को सुधारने के लिए ये किया गया था। तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके पास में है कि अंतर्भेदी आग्नेय शैल का उदाहरण कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ग्रेनाइट, डी ऑप्शन है। तो देखिए ये जो चट्टान है वो पृथ्वी की सतह में जो नीचे जो मैग्मा होता है उसके ठंडे होने से बनती है और इसके ठंडे होने की जो दर होती है वो बहुत कम होती है, तो इससे क्रिस्टल पाए जाते हैं इसके अंदर। तो आपने ग्रेनाइट देखा होगा, ग्रेनाइट पत्थर होता है, उसमें छोटे छोटे क्रिस्टल आपके पास पाए जाते हैं। तो ये जो है मैग्मा के ठंडे होने के बाद में बनती है, तो ये आपके पास में डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कि हिमाचल और ब्लैंक के बीच में स्थित लंबवत घाटी को दून के नाम से जाना जाता है। तो कौन सी घाटी है आपके पास में? हो जाएगा शिवालिक। तो शिवालिक श्रेणी में जो लघु और मध्य हिमालय है उसके बीच में अनुदैर्ध्य घाटियां पाई जाती हैं, जिन्हें पश्चिम में दून और पूर्व में द्वार के नाम से कहा जाता है, जैसे देहरादून, हरिद्वार, ठीक है। दून लग गया तो देहरादून और द्वार लग गया तो हरिद्वार। तो सी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। पुष्प में नर लैंगिक अंग कौन सा होता है? पिछले वीडियो में हमने देखा था मादा में नर लैंगिक तो वो था स्त्री केसर और इसका आंसर हो जाएगा पुंकेसर, स्त्री केसर और पुंकेसर, बी ऑप्शन हो जाएगा इसका सही आंसर। पिछले वीडियो का हमने देखा होगा, आपने देखा है तो आंसर उसका हो जाएगा बी ऑप्शन। अभी इसका फिलहाल A option, sorry B option है इसका भी।
अभी नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में देखिए कि संपर्क बल को ब्लैंक बल भी कहा जाता है, तो आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, चुंबकीय बल। संपर्क बल को हम चुंबकीय बल भी बोलते हैं। जब हम क्या करते हैं कि अपने हाथ से कोई वस्तु दबा उठाते हैं या पैरों से किसी वस्तु को ठोकर मारते हैं तो क्या होता है, पेशीय बल लगता है। क्योंकि ये जो बल है ये संपर्क के कारण लग रहा है, तो इस संपर्क को बल भी कहते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास में आंसर हो जाएगा इसका पेशीय बल। Sorry D option, B option मैंने आपको पहले बता दिया, पेशीय बल आपके पास आंसर होगा करेक्ट, ठीक है। तो डी ऑप्शन है, I am really sorry for that कि जल्दीबाजी में मैंने आपको आंसर भी बता दिया, लेकिन अभी पूरा डिटेल से बताते हैं कि आप किसी को चीज़ को संपर्क करते हैं तो उसमें आपका पेशीय बल भी लगता है, किसी को ठोकर मार रहे हैं या किसी वस्तु को हाथ से दबा रहे हैं, तो इसलिए आपका आंसर डी ऑप्शन रहेगा, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आपके पास में है कि दो सतहों के बीच लगने वाला जो घर्षण बल यदि क्या होना चाहिए, तो <clears throat> इसमें आपको बताना है, इसका हो जाएगा बी, दोनों पृष्ठों को बलपूर्वक दबाया जाए तो बीच घर्षण बल बढ़ता है। कब बढ़ेगा? जब पृष्ठों के बीच में जो है दबाव बढ़ता है, तो ये आपके पास आंसर हो जाएगा। देखते हैं फिर नेक्स्ट। उसके बाद देखिए कि वह परिवर्तन जिससे कोई नया पदार्थ जो है नहीं बनता है, तो वो परिवर्तन होता है भौतिक परिवर्तन, ठीक है। तो भौतिक परिवर्तन से कोई नया पदार्थ नहीं बनता है जिसमें उसकी आणविक संरचना नहीं बदलती है, तो वो भौतिक परिवर्तन कहलाता है। जैसे आप समझ लीजिए जल का वाष्प में बनना, अब जल से वाष्प बन गया लेकिन पानी की क्वालिटी तो नहीं बदली, अभी भी वो वाष्प में भी जल के रूप में ही रहेगा। ऐसे ही परिवर्तन क्या होता है, नया पदार्थ नहीं बनता है। उसके बाद में अगर मैं बात करूँ रासायनिक परिवर्तन की, तो जैसे कागज़ जल गया तो कागज़ जल गया, उसके बाद एक नया पदार्थ आपके पास में जैसे कार्बन उससे प्राप्त हो गया आपको, ठीक है। पहले भी उसमें कार्बन था लेकिन वो पहले कागज़ के रूप में था, अब उसके अंदर जो है वो राख बन गया उसका, तो वो पदार्थ की अवस्था भी चेंज हो गई, उसका मटेरियल भी चेंज हो गया। लेकिन यहाँ पे फिजिकल चेंज जो होते हैं, भौतिक परिवर्तन, उसमें ऐसा कुछ नहीं होता, तो ये आंसर होगा। उसके बाद देखिए कि धातुओं का वह गुण जिससे खी उन्हें खींचकर तारों में परिवर्तन किया जाता है, तो ये तो शायद आपको डेफिनेटली पता होगा, वो होता है तन्यता का गुण, ठीक है। धातु जो होती हैं वो सघन होती हैं, जैसे ये मोटा तार है आपके पास में, इसमें हम क्या करें, इसमें से छोटा सा तार खींच के उसको लंबा ऐसे बढ़ा देते हैं, तो वो तन्यता होती है, उसकी गुण को तन्यता बोला जाता है। सी ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद है कि संचार प्रणाली की खोज किसने की थी, ठीक है ना, तो इसका आंसर आपके पास हो जाएगा विलियम हार्वे, ठीक है। तो परिसंचरण तंत्र जो आपके थे, आपके शरीर में जो हृदय बहता है नलियों के अंदर, इसी चीज़ का पता लगाया था विलियम हार्वे में। पहले यही माना जाता था कि हम खून को डायरेक्टली पी सकते हैं, जैसे आपके रो कॉकरोच होते हैं उसमें खून जो होता है आपके पास में वैसे ही रहता है, ठीक है, उसमें कोई परिसंचरण तंत्र नहीं होता। तो विलियम हार्वे ने इस चीज़ का पता लगाया था, तो बी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट कि वर्ष 2015 में क्रिकेट विश्व कप पुरुष में भारत किस देश से सेमीफाइनल में हार गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ऑस्ट्रेलिया से हार गया था। वैसे आपके लिए इंपॉर्टेंट भी नहीं है, फिर भी मैं बता देता हूँ।
अब उसके बाद देखिए हमने कुछ इंपॉर्टेंट सीरीज के क्वेश्चन लगाए थे, उनमें ये क्वेश्चन था कि बुलंद दरवाज़ा कहाँ पे स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा बुलंद दरवाज़ा उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो यहाँ पे फतेहपुर सीकरी में स्थित है, तो इसलिए इसका निर्माण 1601 में मुगल बादशाह अकबर ने अपनी गुजरात विजय की याद में बनवाया था। तो 1601 में अकबर ने बनवाया था, उत्तर प्रदेश में है ये, तो इसी आंसर हो जाएगा। अप्रैल 2017 में क्यूबा और ब्लैंक के बीच में 37 वर्षों के बाद कूटनीतिक संबंधों को पुनः स्थापित किया गया, तो ये क्या होगा? तो ये है मोरेस्को, मोरेको, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। उसके बाद में आपके पास है नेपाल भारत के अलावा किस अन्य देश के साथ अपनी सीमा साझा करता है? नेपाल जो है भारत के अलावा किस अन्य देश के साथ, तो नेपाल जो है वो चीन के साथ में भी साझा करता है, तो ये आपके पास में हो जाएगा। नेपाल की राजधानी काठमांडू आपको पता होना चाहिए, वो सीमा जो है चीन और भारत तथा तिब्बत स्थित है, और नेपाल में ही विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट स्थित है, तो इसलिए ही इसको ज़्यादा जाना जाता है, 8850 मीटर उसकी हाइट है, ठीक है, तो ये आंसर हो जाएगा। तो हमने एक और practice set कंप्लीट कर लिया है, तो आई होप आप सभी लोगों ने एंजॉय किया होगा। कोई समस्या रही हो तो आप उसे कमेंट करके बता सकते हैं। आपका स्कोर भी आप मुझे बता सकते हैं कि आउट ऑफ 30 आपने कितना स्कोर किया, ताकि मुझे पता चले कि आपको कितना बेनिफिट हो रहा है। ओके, सो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, उसके बाद अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर ही देना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। See you soon in the next video, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.